नमस्कार दोस्तों, आज एक बार फिर हम लेके आए audio book summary the secret रहस्य। रहस्य रोडा, Rhonda Byrne द्वारा लिखी गई The Secret बुक का आज हिंदी में समरी हम law of attraction law of attraction के बिलीफ लिखी गई है, जिसका मानना है कि इंसान के विचार उसकी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल सकते हैं। आज हम इसी The Secret बुक की समरी के बारे में बात करेंगे। उस रहस्य के बारे में बताने वाले हैं जो इस बुक में दिया गया है, जिसका प्रयोग करके आप अपनी मनचाही चीज़ हासिल कर सकते हैं। दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जो आप नहीं कर सकते। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन हैं और आप कहाँ रहते हैं। आपको तो बस उस रहस्य के बारे में पता होना चाहिए जिसके बारे में दुनिया के कुछ महान लोग ही जानते हैं। आप इस रहस्य को सीखने के बाद जान जाएंगे कि आप अपनी मनचाही चीज़ें कैसे पा सकते हैं, आप अपनी मनचाही चीज़ें कैसे कर सकते हैं, आप अपनी मनचाही चीज़ें कैसे बना सकते हैं। The secret books का सारांश ये है कि जो भी हम सोचते हैं, जो Believe करते हैं, वही इस यूनिवर्स में जाता है और वो ही अपने को वापस मिलता है। The secret the secret book की लेखक Rhonda Byrne एक प्रसिद्ध लेखक और प्रोड्यूसर है। इनका जन्म 12 मार्च 1951 को ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न में हुआ था। ये The Secret के अलावा भी the power, the magic, the hero जैसी फेमस बुक लिख चुकी है। उनके द्वारा 2006 में The Secret बुक पर एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म भी बनाई गई थी जो काफ़ी चर्चा में रही। टाइम मैगजीन ने उन्हें सन 2007 में ऐसे सौ लोगों की लिस्ट में शामिल किया जिन्होंने दुनिया को नया आकार दिया। अब बुक के बारे में, समरी के बारे में बात करेंगे। The secret international best seller book है जो Law Of Attraction के Believe पर लिखी गई है। इस बुक की अब तक 30 मिलियन से भी ज़्यादा कॉपी बिक चुकी है। इसका 50 से भी ज़्यादा भाषाओं में अनुवाद किया जा चुका। अगर आप अपनी लाइफ का सीक्रेट जानकर अपनी लाइफ को बदलना चाहते हैं इस सीक्रेट को जानकर, तो यह बुक आपके लिए ही है। इस बुक में चौबीस बेहतरीन टीचर्स के संदेशों को बताया गया है जिनका सीक्रेट इस बुक में छुपा है। जब आप इस सीक्रेट को जान जाएंगे तब आपको समझ में आएगा कि रहस्य आपको आपकी हर मनचाही चीज़ दिला सकता है जो आप पाना चाहते हैं, जैसे हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस। आप जो चाहते हैं आप वो पा सकते हैं, कर सकते हैं या बन सकते हैं। आप जिस भी चीज़ को पाना चाहते हैं उसे पा सकते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वह चीज़ कितनी बड़ी है, लेकिन यह भी तभी मुमकिन हो सकता है जब आप रहस्य को जानकर उस पर अमल करना सीख जाएं। आइए देखते हैं कि सीक्रेट के बारे में कुछ बड़े और महान लोगों ने क्या कहा है। प्रो प्रोक्टर, जो एक फिलोसोफर, ऑथर, पर्सनल कोच है, जो कहते हैं कि सीक्रेट आपको सब कुछ देता है, चाहे वो हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस या फिर कुछ भी हो।
जॉन असार्फ, जो एक एंटरप्रेन्योर और मार्केटिंग एक्सपर्ट है, जो कहते हैं कि हम जो भी चुनते हैं वो पा सकते हैं, चाहे वो कितनी भी बड़ी चीज़ क्यों ना हो। डॉक्टर जो विटाले, जो एक मार्केटिंग एक्सपर्ट है, लेखक और एंटरप्रेन्योर है, जो कहते हैं कि आप कुछ भी पा सकते हैं और कुछ भी बन सकते हैं। रहस्य क्या है? What is the secret? अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर सीक्रेट है क्या। अगर मैं इसका सीधा सा जवाब दूं तो सीक्रेट आकर्षण का नियम, द Law Of Attraction है। आपके जीवन में जो भी चीज़ें आ रही है, कहीं ना कहीं आप उन्हें अपने जीवन में अट्रैक्ट कर रहे हैं और वो उन तस्वीरों के माध्यम से आपकी ओर अट्रैक्ट हो रही है जो आपके माइंड में छपी हुई है। दरअसल जो भी आपके दिमाग में चल रहा होता है, आप उसे अपनी ज़िंदगी में आकर्षित कर रहे होते हैं। दुनिया के महानतम शिक्षकों का कहना है कि आकर्षण का नियम दुनिया का सबसे शक्तिशाली नियम है। बड़े बड़े कवियों जैसे विलियम शेक्सपियर, रॉबर्ट ब्राउनिंग और विलियम ब्लेक ने इनको अपनी कविताओं में बताया है। दुनिया के फेमस चित्रकार लियोनार्डो दा विंची ने इसको अपनी पेंटिंग में दर्शाया है। क्या आप जानते हैं कि दुनिया के सिर्फ एक परसेंट लोग दुनिया का लगभग नाइन्टी सिक्स परसेंट धन कमाते हैं? आप कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है? क्योंकि एक परसेंट लोग ही रहस्य के बारे में जानते हैं। आज हम उसी रहस्य को The Secret बुक ऑफ की समरी के माध्यम से हम जान रहे हैं। समान चीज़ें समान चीज़ों को आकर्षित करती है। Like things attract like things. आकर्षण का नियम कहता है कि समान चीज़ें समान चीज़ों को आकर्षित करती है। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप कोई विचार सोचते हैं तो आप उसके जैसे अन्य विचारों को भी अपनी ओर आकर्षित कर रहे होते हैं। हर इंसान के अंदर मैग्नेटिक पावर होती है जो दुनिया के सबसे पावरफुल चीज़ है। इसे आप अपने विचारों के जरिए यूज कर सकते हैं। बुरे के बजाय अच्छे को आकर्षित करें। Attract the good rather than the bad. ज़्यादातर लोगों की समस्या होती है कि वह उन चीज़ों के बारे में सोचते हैं जो उन्हें नहीं चाहिए, या फिर सोच कर परेशान होते रहते हैं कि उनके साथ बार बार ये बुरी चीज़ें क्यों होती है। शायद ज़्यादातर लोगों को यह नहीं पता होता कि Law Of Attraction नहीं नहीं चाहता या किसी भी तरह के नकारात्मक शब्दों को पहचान नहीं सकता है। आकर्षण का नियम आपको वही देता है जिसके बारे में आप सोचते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप सो अच्छा सोच रहे हैं बुरा। अगर आप अच्छी चीज़ों के बारे में सोचेंगे तो आपको अच्छी ही चीज़ें मिलेगी, क्योंकि आकर्षण का नियम हमेशा काम करता है, चाहे आप इस पर यकीन करते हो या नहीं, चाहे आप इसे समझते हो या नहीं। आपको जानकर हैरानी होगी कि नींद में भी आकर्षण की शक्तियाँ सोने से पहले हमारे आखिरी विचार पर काम करती है। इसलिए सोने से पहले हमें सिर्फ अच्छे ही विचारों के बारे में सोचने चाहिए। आपके विचार बीज की तरह होते हैं। आप जैसे बीज बोओगे वैसा ही फल काटेंगे।
आप जिस चीज़ के बारे में सबसे ज़्यादा सोचते हैं या जिस पर सबसे ज़्यादा ध्यान केंद्रित करती है, वही जीवन में प्रकट होगा। इस सशक्त ज्ञान से आप अपने सोचने का तरीका बदल सकते हैं और इस तरह अपने जीवन की हर परिस्थिति या घटना को पूरी तरह बदल सकते हैं। अगर आप इस नियम को नहीं समझते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप इस नियम को अस्वीकार कर दें, क्योंकि हो सकता है आप बिजली को नहीं समझते हो, लेकिन इसके बावजूद आप उसके लाभों का आनंद लेते हैं। मैं नहीं जानता कि बिजली कैसे काम करती है, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि बिजली से किसी के इंसान के लिए खाना पका सकते हैं और आप उस इंसान को भी पका सकते हैं। अगर आप अपने मस्तिष्क पर विजय पाना चाहते हैं तो आपको अपने दिमाग को शांत रखना सीखना होगा। इस पुस्तक का हर टीचर हर दिन साधना करता है। मेडिटेशन। Rhonda Byrne कहते हैं कि जब तक मैंने रहस्य नहीं खोजा था तब तक मुझे एहसास नहीं था कि मेडिटेशन में कितनी शक्ति होती है। साधना मस्तिष्क को शांत कर देती है, विचारों को नियंत्रित करने में मदद करती है और शरीर में स्फूर्ति भर देती है। अच्छी खबर यह है कि आपको घंटों तक मेडिटेशन करने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए सिर्फ शुरुआत में बस तीन से दस मिनट तक काफ़ी है। थॉट्स में एक तरह की मैग्नेटिक पावर होती है और हर थॉट्स की एक फ्रीक्वेंसी होती है। जब आपके मन में विचार आते हैं तो वे यूनिवर्स में पहुँच जाते हैं और चुंबक की तरह उसी फ्रीक्वेंसी वाली सेम चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं। हर भेजी गई चीज़ सोर्स के पास आ जाती है, यानी आप तक। आप मानवीय ट्रांसमिशन पावर की तरह ही हैं और अपने विचारों को फ्रीक्वेंसी प्रसारित कर रहे हैं। अगर आप अपनी ज़िंदगी में कोई चीज़ बदलना चाहते हैं तो अपने विचार बदल कर फ्रीक्वेंसी बदल लें, क्योंकि बाद में आपके विचार ही वस्तु बन जाते हैं। रहस्य का सरलीकरण, सिंप्लीफिकेशन ऑफ The Secret. अगर किसी इंसान को किसी इमारत से नीचे गिराया जाए तो इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि वह इंसान अच्छा है या बुरा, वह निश्चित रूप से ज़मीन पर जाकर टकराएगा। ऐसा गुरुत्वाकर्षण के नियम की वजह से होता है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वह इंसान गुरुत्वाकर्षण के नियम के बारे में जानता है या नहीं, लेकिन लॉ ऑफ ग्रेविटी अपना काम करती है। आकर्षण का नियम भी गुरुत्वाकर्षण के नियम जितना ही निष्पक्ष और सर्वव्यापी है। आपके जीवन में जो भी चीज़ें हैं उन्हें आपने खुद आकर्षित किया है। इनमें वे चीज़ें भी शामिल हैं जिनके बारे में आप परेशान या दुखी हैं। मैं जानता हूँ कि ये बात आपको अच्छी नहीं लग रही होगी। आप तुरंत कह सकते हैं कि मैंने तो उस दुर्घटना को आकर्षित नहीं किया था, मैंने उस ग्राहक को आकर्षित नहीं किया था जिसने मुझे काफ़ी परेशान किया, मैंने कर्ज को भी आकर्षित नहीं किया था। लेकिन मैं आपकी बात काट कर कहना चाहूँगा कि हाँ, आपने ही उन सब चीज़ों को आकर्षित किया था। इस सिद्धांत को समझना बहुत मुश्किल है, लेकिन एक बार जब आप इसे स्वीकार कर लेते हैं और समझ लेते हैं तो इससे आपकी ज़िंदगी बदल जाती है। कोई भी चीज़ आपके पास तब तक नहीं आ सकती जब तक कि आप लगातार सोच कर उसे अपने पास ना बुलाएं। तो दोस्तों, ये चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इस सीक्रेट के बारे में और जानते हैं। आप जो सोचते हैं और महसूस करते हैं उसी से आपके भविष्य का निर्माण होता है। अगर आप चिंतित या डरे हुए हैं तो आप अपनी लाइफ में ऐसी ही घटनाओं को अट्रैक्ट कर रहे हैं जो आपको चिंतित करेगी या डराएगी। शोधकर्ता बताते हैं कि इंसान के दिमाग में हर दिन साठ हज़ार विचार आते हैं। इंसान के दिमाग में आने वाले इन साठ हज़ार विचारों की निगरानी करना इंसान के लिए संभव नहीं है, लेकिन इंसान की भावनाएं उसे ये जानने में मदद करती है कि वह क्या सोच रहा है। आप क्या सोच रहे हैं ये जानने के लिए खुद से पूछे कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं। भावनाएं मूल्यवान साधन है, ये आपको तुरंत बता देती है कि आप क्या सोच रहे हैं। आपके विचार आपकी फ्रीक्वेंसी तय करते हैं और आपकी भावनाएं आपको फ़ौरन बता देती है कि आप किस फ्रीक्वेंसी पर हैं। जब आप बुरा महसूस करते हैं तो आप ज़्यादा बुरी चीज़ें अट्रैक्ट करने की फ्रीक्वेंसी पर होते हैं। जब आप अच्छा महसूस करते हैं तो आप ज़्यादा अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं। आपको अपने पास ऐसी चीज़ों की सूची तैयार रखनी चाहिए जो एक ही पल में आपकी भावनाओं को बदल सकती है और आपके मन में अच्छे विचार पैदा कर सकती है, जैसे सुखद यादें, भावी घटनाओं की कल्पना, मौज मस्ती के पल, सुंदर प्राकृतिक दृश्य, कोई प्रिय व्यक्ति, आपका पसंदीदा संगीत। जब आपको लगे कि आप गुस्सा हैं, फ्रस्ट्रेटेड हैं या फिर अच्छा महसूस नहीं कर रहे हैं तो तुरंत इस मूड चेंजर सूची पर नज़र डालें और उनमें से किसी एक चीज़ पर ध्यान केंद्रित कर लें। अलग अलग मौक़ों पर अलग अलग चीज़ें आपके मूड को बदलती है, इसलिए अगर कोई चीज़ काम ना करे तो दूसरी चीज़ का इस्तेमाल करें। ऐसा करने से आपको अपनी फ्रीक्वेंसी और फोकस बदलने में मुश्किलें से सिर्फ एक से दो मिनट का समय लगता है। आज अपने बुरे विचारों से किसी दूसरे का नहीं, सिर्फ आप अपना ही नुकसान करते हैं। इसलिए आपको हमेशा अच्छे ही विचारों के साथ अपने दिमाग में लाने चाहिए। रहस्य का यूज कैसे करें? ऑथर Rhonda Byrne ने The Secret बुक में ऐसे तीन स्टेप्स बताए हैं जिनका यूज करके आप अपनी मनचाही चीज़ आसानी से पा सकते हैं। स्टेप वन, आस्क मतलब मांगे। स्टेप टू, Believe यकीन करें। स्टेप थ्री, रिसीव पाएँ। आस्क, सबसे पहले आपको बिल्कुल क्लियर पता होना चाहिए कि आप क्या चाहते हैं। अगर आप स्पष्ट नहीं हैं तो यूनिवर्स आपको आपकी मनचाही चीज़ नहीं देगा। इसलिए शांति से बैठकर उस चीज़ के बारे में सोचें जो आप पाना चाहते हैं और फिर उसे एक कागज़ पर लिखकर अपने पास सुरक्षित रख लें। इसके बाद उस चीज़ को ब्रह्मांड से मांगें। आप ब्रह्मांड से अपने लिए कुछ भी मांग सकते हैं, चाहे वो आपकी पसंदीदा गाड़ी हो, घर हो, नौकरी हो या फिर कुछ और।
अब आपके पास मन में उस चीज़ को लेकर कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अगर आप सोच रहे हैं कि ये चीज़ मुझे मिलेगी या नहीं, इसका मतलब है कि आप यूनिवर्स को मिक्स्ड फ्रीक्वेंसी भेज रहे हैं। ऐसी स्थिति में वो चीज़ आपको बिल्कुल नहीं मिलेगी। ब्रह्मांड आपके हर विचार पर प्रतिक्रिया करता है, इसलिए ब्रह्मांड से अपने लिए उस चीज़ को मांगे जो आप चाहते हैं। जिस तरह अलादीन के चिराग से निकलने वाला जिन उसकी हर इच्छा पूरी करता था, उसी तरह Law Of Attraction भी हमारे हर आदेश का पालन करता है। स्टेप टू Believe, यकीन करें। आप यकीन करें कि जिस चीज़ को आपने ब्रह्मांड से मांगा है वो उसी पल आपकी हो चुकी है। ऐसा करने से पूरा यूनिवर्स सक्रिय होकर आपकी इमेजिनेशन को साकार करने में लग जाता है। यहाँ यकीन करने का मतलब है कि आपको इस तरह से काम करना, बोलना और सोचना है जैसे मानो आपको मांगी हुई चीज़ मिल चुकी हो। तब आप इससे पा लेने की फ्रीक्वेंसी भेजते हैं तो Law Of Attraction लोग, लोगों, इवेंट्स और परिस्थितियों को अनुकूल बना देता है। आपको यह नहीं सोचना कि ये कैसे होगा या ब्रह्मांड उस चीज़ को आप तक कैसे पहुंचाएगा, इसकी चिंता करना आपका काम नहीं है। यह तो ब्रह्मांड का काम है और उसे अपना काम करने दें। अगर आप यह पता लगाने की कोशिश करते हैं कि यह काम कैसा होगा तो आपके द्वारा भेजी जाने वाली फ्रीक्वेंसी में आस्था का अभाव प्रतीत होता है। इससे जाहिर होता है कि आपको यह यकीन नहीं है कि वह चीज़ पहले से ही आपके पास मौजूद है, और यदि आपको यकीन नहीं है तो वह चीज़ आपको नहीं मिल सकती। रिसीव, पाएँ। जिस चीज़ को आपने मांगा है उसके बारे में इस तरह महसूस करें कि जिस तरह आप उस चीज़ को पाने के बाद महसूस करेंगे, क्योंकि अच्छा महसूस करते समय आप खुद को उसी फ्रीक्वेंसी पर रख रहे हैं जिस पर आपकी मनचाही चीज़ है। एक बार मांगे, फिर यकीन करें कि आप उसे पा चुके हैं, या फिर अच्छा महसूस करके उसे पा लें। जब आप अच्छा महसूस करते हैं तो आप पाने की फ्रीक्वेंसी पर होते हैं। इसमें कितने समय लग सकता है? ज़्यादातर लोगों का एक ही सवाल होता है कि अपनी मनचाही चीज़ जैसे घर, कार, पैसा, नौकरी के प्रकट होने में कितना टाइम लगता है। ब्रह्मांड आपकी मनचाही चीज़ प्रकट करने में देरी नहीं करता। जो भी देरी होती है वो आपकी वजह से है। आप यकीन करने, जानने और महसूस करने की उस जगह तक देरी से पहुंचते हैं जहां आपको ये एहसास होता है कि वह चीज़ आपके पास पहले से ही मौजूद है। इसलिए आपको अपनी मनचाही चीज़ की फ्रीक्वेंसी तक पहुंचने में समय लग जाता है। आप जितना जल्दी उस फ्रीक्वेंसी पर पहुंचेंगे उतनी ही जल्दी आपकी मनचाही चीज़ प्रकट हो जाती है। ब्रह्मांड के लिए टाइम और साइज कोई मायने नहीं रखता। इसके लिए दस लाख डॉलर को प्रकट करना भी उतना ही आसान है जितना एक डॉलर को। अपने दिन की योजना बना पहले से बनाएं। Law Of Attraction का यूज़ करके आप अपनी पूरी लाइफ का प्लान कर पहले से ही बना सकते हो। आप आने वाले हर दिन के बारे में पहले से ही सोच लें कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं, उसे कैसा बनाना चाहते हैं।
आप उसे जैसा बनाना चाहते हैं उसकी कल्पना कीजिए। ऐसा करने से आप मनचाहे ढंग से अपने जीवन का निर्माण कर सकते हैं। सशक्त प्रतिक्रियाएं, power of process. Bob Proctor कहते हैं कि इच्छा आपको इच्छित वस्तु से जोड़ती है और उम्मीद उसे आपके जीवन में खींच लाती है। उम्मीद में एक प्रबल आकर्षण शक्ति होती है, क्योंकि किसी चीज़ की उम्मीद ही उस चीज़ को आपकी ओर खींचती है। इसलिए आपको हमेशा उन चीज़ों की उम्मीद करनी चाहिए जिन्हें आप चाहते हैं और ऐसी चीज़ें की उम्मीद बिल्कुल ना करें जिन्हें आप नहीं चाहते हैं। अगर आप अपनी वर्तमान परिस्थितियों को बदलना चाहते हैं तो पहले आपको अपनी सोच बदलनी होगी। ज़्यादातर लोग अपनी वर्तमान परिस्थितियों की तरफ देख कर कहते हैं कि यह मैं हूँ, लेकिन यह आप नहीं बल्कि यह तो आप थे। उदाहरण के लिए मान लो आपकी हेल्थ सही नहीं है या आपके रिश्ते से नहीं है जैसा आप चाहते हैं, तो यह आपकी वर्तमान स्थिति नहीं हुई, बल्कि यह तो आपके पुराने विचारों और कार्यों का रिजल्ट है। गौतम बुद्ध ने कहा कि हम जो भी हैं अपने पुराने विचारों के कारण हैं। कृतज्ञता की सशक्त प्रक्रिया, पावरफुल प्रोसेस ऑफ ग्रेटिट्यूड। अगर आप अपनी ज़िंदगी में बदलाव लाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको उन चीज़ों की लिस्ट बना लेनी चाहिए जिनके लिए आप कृतज्ञ हो सकते हैं। आपको उन सभी चीज़ों के लिए कृतज्ञ, शुक्रगुजार होना चाहिए जो आपके पास मौजूद है। जैसे हो सकता है कि आप अपनी आँखों के लिए कृतज्ञ हो जिनसे आप इस आर्टिकल को आज सुन रहे हैं। अपने कानों के लिए कृतज्ञ होना चाहिए जिसकी वजह से ऑडियो बुक सुन रहे हैं। हर इंसान के पास ऐसी हज़ारों चीज़ें होती है जिनके लिए वो कृतज्ञ हो सकते हैं। ऐसा करने से धीरे धीरे आपकी सोच बदलने लगती है। आपको अपनी मनचाही चीज़ काफ़ी समय में ही, कम समय में ही मिल जाती है। अगर आप अपने पास पहले से मौजूद चीज़ों के लिए कृतज्ञ नहीं हैं तो आप अपनी लाइफ में ज़्यादा चीज़ें हासिल नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि कृतज्ञता, इनग्रेटिट्यूड की अवस्था में आपके मन में जो भावनाएं और विचार होते हैं वह सभी नेगेटिव होते हैं। इनका परिणाम भी नेगेटिव ही होता है, क्योंकि ईर्ष्या, द्वेष, असंतुष्टि या पर्याप्त नहीं की भावनाएं आपको वो नहीं दिलाती जो आप पाना चाहते हैं। इसलिए कृतज्ञता का नज़रिया अपनाना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। मानसिक तस्वीर देखने की सशक्त प्रक्रिया, पावरफुल विजुअलाइजेशन। मानसिक तस्वीर देखना यानी कि विजुअलाइजेशन करना एक ऐसा प्रोसेस है जो सभी उपदेशक और अवतार कई सदियों से आज तक सिखाते आ रहे हैं। विजुअलाइजेशन एक बहुत ही पावरफुल प्रक्रिया है, क्योंकि ऐस, ऐसे विचार और भाव जागृत होते हैं वो मानो वह चीज़ इसी समय आपके पास है। प्रभु प्रबल मानसिक तस्वीर देखते समय आप एक सशक्त फ्रीक्वेंसी को ब्रह्मांड में भेजते हैं। आकर्षण का नियम इस सशक्त संकेत को पकड़ लेता है और उन तस्वीरों में दिखने वाली चीज़ों को उसी रूप में आप तक पहुंचा देता है जिस रूप में आपने उसे अपने दिमाग में देखा था। The secret बुक में माइंड के बारे में एक रोचक बात बताई गई है।
यह बात बताई गई है कि हमारा माइंड ये नहीं समझ सकता कि आप कोई काम सचमुच कर रहे हैं या सिर्फ उसका मानसिक अभ्यास कर रहे हैं। अगर कोई चीज़ आपके मस्तिष्क में है तो वह आपके शरीर में भी होगी। दोस्तों, आप ज़रा कुछ आविष्कारकों और उनके आविष्कारों के बारे में सोच कर देखिए, जैसे राइट बंधु जिन्होंने जहाज़ का आविष्कार किया था, थॉमस एडिसन जिन्होंने बिजली के बल्ब का आविष्कार किया था, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल जिन्होंने टेलीफोन का आविष्कार किया था। इन सभी आविष्कारों के आविष्कार बनने का या करने का एकमात्र तरीका यह था कि उन्होंने सबसे पहले अपने माइंड में उस चीज़ की तस्वीर देखी जिस चीज़ को वो बनाना चाहते थे, वो भी बिल्कुल स्पष्ट और क्लियर। जब वह तस्वीर उनके मस्तिष्क में बैठ गई तो ब्रह्मांड की सारी शक्तियाँ उस चीज़ को उनके माध्यम से दुनिया में लाने में के लिए एकजुट हो जाती है। और हम हर दिन ऐसे ही क्रिएटिव माइंड वाले इन्वेंटर्स के इन्वेंशन का लाभ उठाते हैं। हम सभी में इतनी ज़्यादा शक्तियाँ संभावना है कि हमें इनका एहसास ही नहीं होता है। मानसिक तस्वीर देखना इन्हीं महानतम शक्तियों में से एक है। मानसिक तस्वीर देखते समय जब आप अपने माइंड में कल्पना करते हैं तो आपका ध्यान सिर्फ अंतिम परिणाम पर केंद्रित होना चाहिए। Law Of Attraction तस्वीर या विचार से नहीं बल्कि भावनाओं की वजह से काम करता है। बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर मैं सकारात्मक विचार सोचूं या अपनी मनचाही चीज़ के मालिक के रूप में अपनी तस्वीर देखने में लगूं तो यह काफ़ी होगा, लेकिन अगर इसके साथ आप समृद्धि, प्रेम या खुशी की भावना महसूस नहीं करते हैं तो आकर्षण की शक्ति उत्पन्न नहीं होगी, वो आपको मनचाही चीज़ प्राप्त नहीं होगी। सशक्त प्रक्रिया सक्रिय हो जाती है। दोस्तों, चलिए एक इस कहानी से समझते हैं। जॉन असाराफ जो कि आकर्षण के नियम को जानने के बाद इसका इस्तेमाल करना चाहते थे, 1995 में उन्होंने एक विजन बोर्ड बनाना शुरू किया। वे जिस भी चीज़ को हासिल करना या आकर्षित करना चाहते थे, जैसे कार या घर या सपनों का जीवन साथी, उस मनचाही चीज़ की तस्वीर वे इस विजन बोर्ड पर लगा देते थे। हर दिन अपने ऑफिस में बैठकर इस विजन बोर्ड को देखकर मानसिक तस्वीर देखने लगते थे। वे सचमुच उस अवस्था में पहुँच गए जैसे वे सभी चीज़ें उन्हें मिल चुकी हो। फिर उन्हें किसी कारण से शहर छोड़कर दूसरे शहर में शिफ्ट होना पड़ा। उन्होंने अपना सारा फर्नीचर और सामान बक्से में बंद कर स्टोरेज में रख दिया। उनको पाँच साल के अंदर तीन बार शहर बदलना पड़ा। बाद में कैलिफोर्निया जाकर उन्होंने एक मकान खरीदा। एक दिन उनका बेटा कीनन उनके ऑफिस में आया और उसने अचानक बंद रखे उस बक्से को देखकर अपने डैडी से पूछा कि डैडी, इस बक्से में क्या है? जॉन असार्फ ने कहा कि इसमें मेरा विजन बोर्ड है। उनके बेटे ने पूछा कि डैडी, विजन बोर्ड क्या होता है? जॉन असार्फ कहा कि इसमें मैं अपने सारे लक्ष्य लिखता हूँ, जिन चीज़ों को मैं अपने जीवन में हासिल करना चाहता हूँ उनकी तस्वीर काटता हूँ और अपने सारे लक्ष्य लिख लेता हूँ। शायद उनका बेटा छोटी उम्र के कारण अपने पिता का मतलब नहीं समझ पाया। उसके पिता ने समझाने के लिए उस बक्से को उसके सामने खोल दिया और देखा कि उस बोर्ड पर एक मकान की तस्वीर थी जिसकी मानसिक तस्वीर उन्होंने पाँच साल पहले देखी थी। यह बिल्कुल वैसा ही मकान था जैसा मकान कैलिफोर्निया में उन्होंने अपने लिए ख़रीदा था। जॉन असार जब उस बोर्ड पर बने मकान को देखकर रोने लगे तो उनके बेटे ने पूछा, आप क्यों रो रहे हो? तो उन्होंने जवाब दिया, बेटा मैं समझ गया हूँ कि आकर्षण का नियम कैसे काम करता है। दोस्तों, आप जिन चीज़ों को चाहते हैं या अपनी ज़िंदगी में जैसा बनना चाहते हैं उसकी तस्वीर अपने विजन बोर्ड पर लगा सकते हैं। अपने विजन बोर्ड को ऐसी जगह रखें जहां आप इसे हर दिन देखें, जैसे जॉन सार्फ ने किया था। जैक कैनफील्ड बुक के इस अध्याय को संक्षिप्त में इस प्रकार बयान करते हैं, फैसला करें कि आप क्या चाहते हैं, यकीन करें कि आप इसे हासिल कर सकते हैं, विश्वास करें कि आप इसके हकदार हैं, विश्वास करें कि यह आपके लिए पॉसिबल है। और फिर हर सुबह अपनी आंखें कुछ समय के लिए बंद करके मानसिक तस्वीर देखें कि आप जो चाहते हैं वह आपके पास है। इसके अपने पास होने की संभावनाएं महसूस करें। इसके बाद उस पर ध्यान केंद्रित करें। इसके लिए आप पहले से ही कृतज्ञ हैं और इसका सचमुच आनंद लें। फिर अपना दिन शुरू करें और उसे ब्रह्मांड को समर्पित कर दें। भरोसा भरोसा रखें कि ब्रह्मांड ये पता लेगा ले, पता लगा लेगा कि उस चीज़ को आपके जीवन में कैसे प्रकट करना है। The secret book. दोस्तों, यह The Secret बुक में दिए गए अनमोल विचारों को आपके साथ भी साझा कर रहा हूँ। आपको वही मिल सक मिलता है जिसके बारे में आप महसूस करते हैं, वह नहीं जिसके बारे में आप सोचते हैं। हम जो भी हैं अपने पुराने विचारों के कारण हैं। आकर्षण का नियम हमेशा काम करता है, चाहे आप इसे मानते हो या नहीं, चाहे आप इसे समझते हो या नहीं। मस्तिष्क पर विजय पाने का तरीका है अपने दिमाग को शांत रखना सीखना। आपके विचार वस्तु बन जाते हैं। भावनाएं अविश्वसनीय उपहार हैं। वे हमें बता देती है कि हम क्या सोच रहे हैं। आप अपने बुरे विचारों से किसी दूसरे का नहीं, सिर्फ अपना नुकसान कर सकते हैं। दोस्तों, ये ऑडियो बुक आपको अच्छी लगे तो लाइक करें कमेंट में और चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये बुक खरीदने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जहाँ जाकर आप इस बुक को खरीद सकते हैं। आज तक जो भी चीज़ खोजी या बनाई गई है वो एक विचार से शुरू हुई थी। मस्तिष्क जिस चीज़ की कल्पना कर सकता है उसे हासिल भी कर सकता है। अगर आप किसी चीज़ को अपने लाइफ में अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो ये सुनिश्चित करें कि आपके काम आपकी इच्छाओं का विरोध ना करें। इंसान वही बनता है जिसके बारे में वह सोचता है। आपका ये सोचना कि आप कर सकते हैं या ये सोचना कि आप नहीं कर सकते, तो दोनों ही मामलों में आप सही हैं। The secret बुक पहली बार नवंबर दो हज़ार छः में प्रकाशित की गई थी। The secret बुक के लेखक Rhonda Byrne.
सीक्रेट बुक हमें यह बताया गया है कि कैसे आप Law Of Attraction का प्रयोग करके अपनी लाइफ में मनचाही चीज़ें हासिल कर सकते हैं, जैसे हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस। स्व सहायता बुक The Secret का अब तक पचास से ज़्यादा भाषाओं में अनुवाद किया जा चुका है। इसकी दुनिया भर में तीस मिलियन से भी अधिक कॉपी बिक चुकी है। इसमें कुल दस अध्याय और एक सौ सत्तानवे पेज है। इस बुक को पढ़कर आप आकर्षण के नियम और सकारात्मक सोच से होने वाले फ़ायदों के बारे में जान पाएंगे। The Secret एक अच्छी किताब क्यों है? आप जो कुछ भी बनना चाहते हैं या करना चाहते हैं या पाना चाहते हैं उसका निर्माण कैसे कर सकते हैं, वो The Secret बुक में बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है। यह बुक आपको खुशी और आनंद से जीवन जीने के लिए प्रेरित करती है। दोस्तों, आपको हमारा ये the audio book the secret book का ऑडियो समरी कैसा लगा हमें कमेंट में करके ज़रूर बताएं और इस बुक चैनल को सब्सक्राइब करें और यह अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें और इस बुक को परचेज करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। धन्यवाद दोस्तों इस बुक समरी के बारे में।